जय हिंद दोस्तों, आज हम लोग वर्ग दसम का अध्ययन करेंगे और इसमें हम लोग पढ़ेंगे जैव प्रक्रम। काफ़ी लंबे समय से थोड़ा सा गैप हो गया था, हम लोग शुरू तो किए थे लेकिन इसको पूरा नहीं किए थे। तो चलिए अब से कंटिन्यू आप लोग को वीडियो मिलेगा और एक एक करके टॉपिक को देखेंगे जैव प्रक्रम क्या है। और ये आपका टेंथ स्टैंडर्ड का है, लेकिन हमारी कोशिश होगी कि जो भी आपके सिलेबस का टॉपिक है उसको पॉइंट वाइज पढ़ाएं ताकि आपका बोर्ड का एग्ज़ाम भी अच्छे से जाए, आपके बोर्ड आप अपने बोर्ड के एग्ज़ाम में अच्छे से लिख पाएँ आंसर को, और उसका जो बेसिक कंसेप्ट है उसको आसानी से समझाने का प्रयास करेंगे, बहुत ही सिंपल भाषा में समझाएंगे, जिसके कारण आपका कंसेप्ट पूरा डेवलप होगा और उसमें जो अंतर्निहित जो भी उसमें कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, जो भी <laughs> ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनेगा वो भी बताते चलेंगे। और ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और ये कंसेप्ट आपको आगे चलकर बोर्ड एग्जाम के बाद कंपटीशन में भी फायदा करेगा, इसलिए आप लोग इसको ध्यान से देखेंगे। चलिए आज हम लोग अध्ययन करेंगे पोषण की विधियाँ, PROCESS OF NUTRITION, और हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखेंगे ताकि आपको दिक्कत नहीं हो, ठीक ना। तो पोषण की विधियाँ, अब देखिए पोषण क्या है इसके बारे में हम लोग अध्ययन कर चुके थे, हम लोग पिछले वीडियो में देख चुके थे, आप लोग देख लीजिएगा अगर नहीं देखे होंगे तो। उसके बाद हम लोग फोटोसिंथेसिस के बारे में भी थोड़ा बहुत देखे थे। आज हम लोग देखेंगे कि पोषण की कौन कौन सी विधि है। देखिए कोई भी जीव जंतु है, चाहे वो पेड़ पौधा है या जीव जंतु है, सजीव है, तो उसको तो भोजन चाहिए। कोई भी सजीव है तो उसको जिंदा रहने के लिए तो भोजन चाहिए ना। अगर भोजन नहीं मिलेगा तो एनर्जी कहाँ से मिलेगा? ऐसा तो नहीं पेट्रोल पी के एनर्जी मिलेगा या इलेक्ट्रिक हम अपने शरीर में लगा दें तो उससे एनर्जी मिलेगा, ये तो नुकसान देगा, आदमी मर जाएगा। उसको क्या चाहिए? एनर्जी चाहिए। और एनर्जी किस रूप में चाहिए? एटीपी के रूप में। अक्सर बच्चों के मन में होता है कि चलो एनर्जी ही चाहिए, एक लीटर पेट्रोल पी लेंगे, डीजल पी लेंगे, किरोसिन तेल पी लेंगे, वो भी तो एनर्जी देता है। या फिर जो बिजली का जो बल्ब है वो जलता है बिजली से, तो क्या करें, वो चुट्टा जो दोनों कान में लगा ले, एनर्जी मिल जाएगा। तो ये वो सब एनर्जी नहीं चाहिए हमें। एनर्जी किस रूप में चाहिए? एटीपी के रूप में। एडिस इसका होता है एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, एटीपी के रूप में एनर्जी चाहिए। और ये एटीपी के रूप में जो एनर्जी मिलता है ये भोजन से मिलता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमने लिखा है कि पोषण की विधियाँ, तो हर एक जीव जंतु में पोषण की अलग अलग विधियाँ हैं, अलग अलग मेथड है, अलग अलग प्रोसेस है, उन सब चीज़ों का हम लोग अध्ययन करेंगे। तो इसको पहले नंबर इसका दो भाग में हम बांटे हैं कि पहला है स्वपोषण और दूसरा है परपोषण। स्वपोषण का मतलब होता है, स्व मतलब अपना, पोषण का मतलब भोजन। वैसा जीव जो अपना भोजन खुद बनाता है उसको क्या कहेंगे? स्वपोषी जीव। और पोषण की इस प्रक्रिया को क्या कहेंगे? स्वपोषण, है ना। जैसे पेड़ पौधा, कोई भी पेड़ पौधा है वो अपना भोजन खुद बनाता है। तो फिर सवाल उठता है क्या सर हम लोग जो किचन में भोजन बनाते हैं क्या वो हम अपना भोजन नहीं बनाते हैं? हाँ, हम अपना भोजन बनाते हैं, ये सामान्य अर्थों में सही है, लेकिन अगर उसको वैज्ञानिक तरीका से देखें, थोड़ा साइंटिफिकली उसको उसके बारे में सोचे, तो हम लोग भोजन बनाते नहीं है, भोजन को आग पे पकाते हैं। भोजन तो पेड़ पौधा बनाता है, क्योंकि पेड़ पौधा के पास क्षमता है भोजन बनाने का, हम लोग के पास क्षमता थोड़े भोजन बनाने का। हम लोग क्या करते हैं, भोजन को पकाते हैं आग पे और वो भोजन को पका कर खाते हैं। ठीक है, कंसेप्ट क्लियर हुआ? इसलिए हम लोग क्या कहेंगे, हम लोग भोजन को पकाते हैं और पेड़ पौधा क्या करता है, भोजन को बनाता है। और पेड़ पौधा में भी कौन सा पेड़ पौधा बनाएगा, हरा पेड़ पौधा, जो ग्रीन लीव्स है पेड़ पौधा में जो हरी पत्ती है, जैसे देखिए ऐसे फोटोसिंथेसिस में हम बताए थे, ये पत्ती है तो ये क्या करता है, इसमें क्लोरोफिल होता है और यहाँ पर सूर्य है तो सूर्य का प्रकाश से क्या करेगा, ऊर्जा लेगा, और मिट्टी से क्या लेगा, खनिज लवण और जल लेगा, और वायुमंडल से सी ओ टू लेकर और क्या करेगा, ये भोजन बनाएगा। ये प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया है, फोटोसिंथेसिस की ये प्रोसेस है। तो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा हरे पेड़ पौधा अपना भोजन खुद बनाता है, जिसे इसलिए इसको स्वपोषी कहते हैं। और इस, इस क्या कहते हैं, पोषण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, स्वपोषण कहते हैं, जिसमें हरे पेड़ पौधे इसके एग्जाम्पल्स हैं। ठीक है, अब देखिए दूसरा होता है परपोषण। पर मतलब पराया, पराया पर आश्रित होकर जो पोषण करता है, मतलब अपना भोजन के लिए किसी दूसरे जीव पर आश्रित है, उसको क्या कहेंगे, परपोषी जीव। और पोषण की इस प्रक्रिया को क्या कहेंगे, परपोषण। इसको इंग्लिश में कहते हैं हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन। ठीक है, अब देखिए इसमें भी फिर भोजन करने का अलग अलग तरीका है। तो मोड ऑफ न्यूट्रिशन मतलब भोजन करने के जो अलग अलग तरीका है उसके आधार पर परपोषण को तीन भाग में बांटे हैं। पहला है मृतजीवी पोषण, दूसरा है परजीवी पोषण और तीसरा है प्राणी संपोषण। अगर आपको परीक्षा में पूछे कि इस तीनों में क्या अंतर है तो आप इसको आसानी से लिख पाएंगे, या फिर उदाहरण दे दे कि जैसे गोल कृमि किस प्रकार का पोषण करता है, अमीबा में किस प्रकार का पोषण होता है, या कवक में किस प्रकार का पोषण है, मान लीजिए ऑब्जेक्टिव में दे दे, या फिर आप कंपटीशन का जब एग्जाम देंगे उसमें पूछ दे, तो आप आसानी से इसको हल कर पाएंगे। और इसमें आपको कंसेप्ट समझिए। पहला है कि मृतजीवी पोषण, इसको इंग्लिश में कहते हैं सेप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन। मृतजीवी नाम से ही स्पष्ट है, मृतजीवी। देखिए ये सेप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन है, ये सेप्रोस से मिलकर बना है। सेप्रोस एक ग्रीक वर्ड है, सेप्रोस का मतलब होता है टू एब्जॉर्ब, मतलब सोखना। इसका मतलब है कि कोई जीव मान लिया जाए, यहाँ पे इसको हम मिटाते हैं। अब देखिए यहाँ पे सोचिए कि कोई जीव मर गया, अब क्या होगा कि कोई इस पे सूक्ष्म जीव आएगा, सूक्ष्म जीव आके क्या करेगा, इसमें से जो भी कार्बनिक पदार्थ है उसको सोखेगा, एब्जॉर्ब करेगा, मतलब मरा हुआ चीज़ को सोख सोख के खाता है। सोचिए ऐसा जीव जो कोई भी जीव जंतु पेड़ पौधा मर गया तो उसमें कार्बनिक पदार्थों को अवशोषित करके अपना भोजन करता है, वैसे जीव को क्या करते हैं, मृतजीवी जीव। और पोषण किस प्रक्रिया को मृतजीवी पोषण कहते हैं। जैसे सूक्ष्म जीव, जो भी सूक्ष्म जीव है जो हमारी नंगी आंखों से नहीं दिखता है, वो क्या करता है, इसी प्रकार का पोषण करता है। इसको डिकम्पोजर भी कहते हैं। इसको जब हम लोग कंपोजर, इसको इंग्लिश में क्या कहेंगे? डिकम्पोजर, और हिंदी में कहेंगे अपघटक। अपघटक प्रकृति में ये डिकम्पोजर जो है होना बहुत ज़रूरी है, ये हम लोग का मित्र है। सपोज कीजिए कि अगर प्रकृति में डिकम्पोजर नहीं होता, अपघटक नहीं होता, ये सब सूक्ष्म जीव जो है नहीं होते, तो क्या होता? कोई जीव मरता और उसको गलाने पचाने वाला कोई नहीं है, उसको सोखने वाला कोई नहीं है, तो क्या होता? मरा हुआ पड़ा रहता। और अभी जो करोड़ों साल से धरती है, मालूम चलता कि कितना मतलब लाश का, मुर्दा का एकदम पूरा ढेर लग जाता, कितना कीड़ा मकोड़ा, जीव जंतु, आदमी, गाय बैल भैंस, इतना सारा सांप छछूंदर मरा रहता, सब जगह वही मरा रहता, एकदम टीला बन जाता मरा हुआ जीवों का, है ना। लेकिन ये जो सूक्ष्म जीव है क्या करता है, उसको गला के, पचा के, सोख के, खा के, पी के अपना तो जीवन जी ही लेता है, साथ ही साथ प्रकृति को साफ सुथरा करता है, इस मिट्टी को साफ सुथरा करता है और कार्बनिक पदार्थों का जो ये चक्र है, ये चक्र भी चलाने में मदद करता है। इस तरह से ये हम लोग का मित्र का भी काम करता है, है ना। इको फ्रेंडली भी है, ये पर्यावरण का मित्र भी है। और ये मृत जीवी जीव अपना पोषण कैसे करेगा? मृत जीव जंतु और पेड़ पौधों को अवशोषित करके, ठीक है। अब देखिए परजीवी, परजीवी का मतलब समझिए, पारा का मतलब होता है बगल। अब ऐसा मत समझिएगा कि भैंस का बच्चा <laughs> पारा मतलब भैंस का बच्चा है। हम लोग गांव देहात में क्या कहते हैं, भैंस का जो बच्चा होता है मेल, उसको पारा कहते हैं। तो पारा का मतलब क्या हुआ? बगल में। और ये साइटोस सबसे बना है। देखिए ये साइटिक जो है ये बना है साइटोस, जैसे यहाँ पे लिखते हैं पारा और ये बना है साइटोस से। तो पारा का मतलब हुआ बगल और साइटोस का मतलब क्या हुआ? भोजन। साइटोस का मतलब भोजन, मतलब ऐसा जीव जो अगल बगल में रह के भोजन लेता है, खुद भोजन नहीं बनाता है, नहीं पकाता है, मतलब कि अगल बगल में रह के वो भोजन प्राप्त करता है, उसको क्या कहते हैं? परजीवी। उसको कहते हैं परजीवी जीव। जैसे उदाहरण के रूप में देखिए, हमारे सर में जू है, जिसको जू कहते हैं, या मान लीजिए कि बिछावन में उड़ीस है, खटमल है, है ना। अब माथा में जैसे जू है, अब जू क्या करता है, वो क्या खाना बना रहा है या खाना को पका रहा है? कुछ भी नहीं कर रहा है। हम लोग भोजन कर रहे हैं, भोजन करने के बाद खून बना, आराम से बैठा हुआ, गया डंक मारा, एकदम खून चूसा, आराम से खा लिया। तो मतलब हमारे शरीर के ऊपर रहकर वो खून चूस रहा है। कुछ हमारे शरीर के अंदर भी है, जैसे गोल कृमि है, राउंड वर्म है, वो एकदम छोटी आंत बड़ी आंत का जंक्शन पे वो कहीं पर है, और जब भोजन पचा, रस बना, बस उसको चूस के खा लिया, एकदम मोटा गया। <laughs> तो ऐसे है, इसको मारने के लिए हम लोग एल्बेंडाजोल भी खाते हैं। तो वो शरीर के अंदर रहकर और कुछ शरीर के बाहर भी रहकर क्या करता है, भोजन को प्राप्त करता है, उसको परजीवी कहते हैं। अब जैसे देखिए कोई दोस्त होगा, अपना पैसा कभी खर्चा नहीं किया, आपके साथ रहेगा, देखेगा अच्छा मेरा दोस्त समोसा खा रहा है, बगल में बैठ गया, आप ही का पैसा लेकर खा गया, तो इस नेचर का जो हुआ पैरासाइटिक नेचर का हुआ, है ना। तो जैसे गोल कृमि, फीता कृमि, अमरबेल, अमरबेल का नाम भी सुने होंगे और आप लोग देखे भी होंगे, पीला कलर का होता है और लत्ती जैसा होगा, लतरता है। उसको हम लोग क्या करते थे बचपन में, तोड़ तोड़ के हर एक पेड़ पर फेंक देते थे। जिस पेड़ पर फेंकेंगे पूरा वहाँ पे छा जाएगा और उस जो जिस पेड़ पर फेंके उसी पेड़ से भोजन प्राप्त करता है, उसी का रस चूस चूस के अपना भोजन कर लेता है। कभी वो प्रकाश संश्लेषण क्रिया नहीं करते, उसको कसकुटा कहते हैं। तो इस तरह से भोजन करता है अमरबेल, ये पैरासाइटिक प्लांट है। तो ये सब परजीवी का लक्षण हुआ, ठीक है। प्राणी सम का देखिए, प्राणी सम, प्राणी सम का मतलब समझिए। प्राणी सम जो बना है ये दो शब्द से बना है। देखिए, एक है होलो और दूसरा है जोइक। होलो और जोइक दो ग्रीक वर्ड से बना है। तो होलो का मतलब होता है कंप्लीट, होलो का मतलब पूर्णतः कंप्लीट, और जोइक का मतलब होता है जानवर जैसा, ठीक है, जानवर जैसा। देखिए शब्द का अगर अर्थ समझ जाएंगे तो परिभाषा ऑटोमेटिक आ जाएगा। परिभाषा रटने की चीज़ नहीं है। अगर आपको कोई भी चीज़ रटना पड़ गया तो समझिए मेरा पढ़ाना बेकार हो गया, क्योंकि टीचर का काम रटाना नहीं होता, टीचर का काम समझाना होता है। तो इसलिए आप इतना अच्छा से समझ समझिए कि आपको रटने की ज़रूरत ही नहीं पड़े। अगर आपको रट रट के याद करना पड़ा तो इसका मतलब है कि टीचर में कहीं ना कहीं गल समझाने की तरीका में कहीं ना कहीं दिक्कत है। नहीं तो अगर एक बार समझ लिया जाए तो फिर उसको रटने की ज़रूरत क्या है। तो होलोजोइक, होलोजोइक का मतलब होता है, होलो मतलब पूर्ण और जोइक का मतलब होता है जानवर जैसा, मतलब कि वैसा जीव जो अपना भोजन पूर्णतः मनुष्य के तरह करे, है ना। कैसा करे जीव, मतलब मनुष्य के तरह ठोस या तरल रूप। हम लोग कैसे भोजन करते हैं, या तो लिक्विड के रूप में लेते हैं, जैसे दूध हुआ, या हॉर्लिक्स पीते हैं, या दाल पीते हैं, या जूस पीते हैं फल का, तो ये सब क्या तरल के रूप में लेते हैं, या फिर ठोस के रूप में, जैसे रोटी चावल जो भी सेब खा रहे हैं, सलाद खा रहे हैं, ये सब क्या ठोस के रूप में, या तो ठोस के रूप में खाना लेंगे या नहीं तो तरल के रूप में लेंगे। इस तरह से जो हमारे जो भोजन करने का जो तरीका है, उस तरह से जो जीव भोजन लेता है उसको क्या कहते हैं, प्राणी संपोषण। प्राणी संपोषी जीव कहेंगे और पोषण की इस प्रक्रिया को प्राणी संपोषण कहेंगे। जैसे अमीबा, मेढक, फ्रॉग और मछली, ये सब क्या है, ये सब प्राणी संपोषण का उदाहरण है। तो I hope आप पूर्णतः समझ गए होंगे। पोषण दो प्रकार के, स्वपोषण और परपोषण। एक बार फिर से रिवीजन कर ले क्विकली। मृतजीवी पोषण, ये हेटेरोट्रॉफिक का तीन उदाहरण, मतलब तीन भाग में इसको बांटते हैं, मृतजीवी पोषण, परजीवी पोषण और प्राणी संपोषण। मृतजीवी पोषण में वैसा जीव आएगा जो मरे हुए पेड़ पौधा को गला के पचा के उसको उसी का चीज़ खाएगा, है ना। तो उसको क्या कहेंगे, मृतजीवी, जिसमें सूक्ष्मजीवी और ये सब कवक, जीवाणु, प्रोटोजोआ ये सब आएगा।
इसके अलावा परजीवी हुआ जो किसी जीव के शरीर के अंदर या बाहर रहकर भोजन को प्राप्त करेगा, उसको क्या कहेंगे? परजीवी। जैसे गोल कृमि, फीता कृमि, अमरवेल, हुक वर्म, ये सब क्या परजीवी का उदाहरण है। और प्राणी संपोषण का मतलब हुआ जो मनुष्य के तरह क्या करे, भोजन की प्रक्रिया को अपनाए। जैसे भोजन हम लोग ठोस या तरल के रूप में लेते हैं, इस तरह से अगर कोई लेता है तो उसको प्राणी संपोषण कहेंगे। और जिसका उदाहरण हो गया अमीबा, मेढक, मछली। तो इस तरह से आप पोषण की विधि को समझ चुके हैं। और पोषण कितने प्रकार का है, जैसे मृतजीवी पोषण, परजीवी पोषण, प्राणी संपोषण। अगर आपको इस दोनों में अंतर लिखने के लिए दे दिया जाए या इसके एग्जाम्पल को दे दिया जाए तो I hope आपको कहीं अब दिक्कत नहीं होगी। आप इसका जो टेक्स्ट बुक में या कहीं भी सवाल दिया आप उसको बनाएं और जो ऑब्जेक्टिव है उसको भी हल करें। फिर भी दिक्कत हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें और इस चीज़ को आप अपने कॉपी में नोट करते चलें। अब से आपको लगातार हर एक वीडियो मिलेगा। अभी जैव प्रक्रम शुरू करें, एक एक करके आपको वीडियो देंगे। तो इस तरह से हमारी कोशिश है कि पूरा सिलेबस आपको कंप्लीट करें। ठीक है, thank you, all the best.